Hello beautiful people, welcome to GS by AS. Today we'll talk about something जिसके बारे में बहुत कम बात की जाती है, वो है आदमी के अगेंस्ट में जो क्राइम होता है, स्पेसिफिकली rape. Punjab के Jalandhar से ये खबर आ रही है कि चार लड़कियों ने किडनैप किया, rape किया और बाद में सुबह में डंप कर दिया एक Punjab के लेबरर को जो लेदर फैक्ट्री में काम करता था। And you know what people are saying that it is shocking. You know why ये शॉकिंग क्यों है? क्योंकि क्राइम अगेंस्ट मेन ना तो कोई लॉ है, फर्दर हम लोग इस बारे में बात करेंगे वीडियो में, और ना सोशल एक्सेप्टेंस है। Punjab पुलिस ने प्रोब लॉन्च कर दिया है एंड आज हम केस की डिटेल्स एंड जो सोसाइटल इश्यूज है इससे रिलेटेड उसके बारे में बात करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। चार लड़कियां in their twenties they were, इनको किडनैप किया एक वाइट कार में और एक केमिकल स्प्रे किया इनकी आंखों में और उनको ड्रग किया और इनको सेक्सुअली अब्यूज़ किया फॉरेस्ट एरिया में। इनसे कहीं का एड्रेस पूछने के बहाने इनसे बात की और वो एड्रेस एक स्लिप पे लिखा हुआ था और जब वो स्लिप पढ़ रहे थे जो अक्यूज्ड हैं, तभी उन लड़कियों ने इनकी आंखों में कुछ स्प्रे किया, जिसके बाद ये कहते हैं कि वो फेंट हो गए, आंखों में जलन हुई और वो फेंट हो गए। जब इन्हें होश आई तो इनकी आंखों पे पट्टी बांधी हुई थी। उसके बाद ये बताते हैं कि इनको ड्रग दिया गया और एक अननोन लोकेशन में लेके गई वो लड़कियां इनको। ये ये भी बताते हैं कि वो लड़कियां जो हैं खुद ड्रिंक कर रही थी और इनको भी फोर्स कर रही थी ड्रिंक करने के लिए। And you know what he said that all all four of them took turns raping him. एक के बाद एक इनके साथ दुष्कर्म किया उन लड़कियों ने। Like think about the same case happening with a woman, दोनों के साथ इक्वली गलत है ना, लेकिन हम लोग ज़्यादा सेंसिटिव कब हो जाते हैं? जब ऐसी घटनाएं लड़कियों के साथ घटती हैं। और बाद में ये बताते हैं कि तीन बजे के करीब में सुबह में ये लड़कियां छोड़ के इनको चली गई, वैसे ही अवस्था में इनका हाथ बंधा हुआ था और इनकी आंखों पे पट्टी थी। इन्होंने ये भी मेंशन किया है कि वो लड़कियां इंग्लिश में बात कर रही थी और इनसे तो उन्होंने पंजाबी में ही बात किया था, बट आपस में इंग्लिश में बात कर रही थी और अच्छे घर की, मतलब वेल ऑफ घर की लड़कियां, ऐसे देख के समझ आ रहा था उन लोगों को कि वो वेल ऑफ घर की लड़कियां थी। Here's a question to you all, do you know the answer to this? It can men be raped? And particularly हम लोग India के बारे में बात कर रहे हैं, तो ये जान लीजिए कि men in India according to laws they can not be raped at all. You know why?
Because section 375 के तहत जो आईपीसी का है वो rape का डेफिनेशन क्या देता है? Rape is sexual intercourse with a woman, कोई मेंशन ही नहीं है मेन के बारे में, against her will, without her consent. Now coming to consent. Consent ऐसा नहीं कि औरत को ड्रग किया गया हो और उसके बाद उसके साथ सेक्सुअल रिलेशन मेंटेन किया गया हो तो उसको कंसेंट माना जाएगा, बिल्कुल भी नहीं। अगर किसी तरह का इंटॉक्सिकेशन आदमी के द्वारा औरत को दिया गया हो या फिर फैब्रिकेट किया गया हो कोई भी ऐसा सिचुएशन जहाँ पे औरत नशे में हो और उसके बाद सेक्सुअल रिलेशन मेंटेन करे, तो वो जो है कंसेंट नहीं होता है, ठीक है। यहाँ पर I would also like to mention about marital rape. अभी तक मैरिटल rape यानी कि शादीशुदा लड़के और लड़की, यानी कि लड़की 18 प्लस की होनी चाहिए, अगर उनके बीच में कोई भी सेक्सुअल एक्टिविटी होती है तो टिल now, अभी मैं जब रिकॉर्ड कर रही हूँ तब तक वो क्राइम नहीं होगा, वो औरत के कंसेंट उसमें कंसीडर नहीं किया जाता है। Now it has to be said that, uh, laws in India are made only to protect women from sexual harassment or rape. Why, being a woman, I'm saying this? Because there are no legislations to protect men from the ruthless act of sexual harassment. You know, in Indian law, there is only section 377 of the IPC 1860, which talks about sodomy. All the other sections are simply meant for women. And ये बात सोचने वाली है, आप खुद से सोच के देखिए कि एक सेक्सुअल क्राइम करने के लिए जितना एक आदमी का माइंड करप्ट हो सकता है उतना ही तो औरत का भी हो सकता है ना। We can not be biased with this. The Print की एक बहुत अच्छी आर्टिकल मैंने पढ़ी, if you want I would like pin the link in the comment section. यहाँ पे ना एक बहुत अच्छे, अ, पॉइंट ऑफ व्यू को रखा गया है कि जो सोशल स्टिग्मा है और जो साइलेंस है मेल सेक्सुअल अब्यूज़ को लेके, इसके वजह से अवेयरनेस की कमी होती है, awareness regarding male sexual assault, and consequently और आदमी या फिर बच्चे केसेस रिपोर्ट ही करने नहीं जाते। कई बार तो मीम्स बनती है गंदी गंदी, एंड अवेयरनेस नहीं है तो इसलिए कोई एक्सेप्ट करना ही नहीं चाहता है। इनफैक्ट सिर्फ rape ही नहीं, if you all remember Jasleen Kaur case, एक झूठे केस में आदमी को फंसा दिया गया एंड बहुत बुरी तरीके से उन्होंने अपना करियर खोया। मेंटल स्ट्रेस का तो जो हाल हुआ होगा उसके बारे में तो क्या ही बोलना है। मैंने रिसेंट में जोश टॉक का एक वीडियो देखा था जिसमें एक आदमी आए थे, उन्होंने अपने ऊपर हुए अत्याचार के बारे में अपनी बीवी के द्वारा ये बताया था। We all talk about domestic violence, we are sensitive enough to understand that हाँ औरतें पीड़िता हैं, but we are not ready to talk about men. उनके साथ भी बहुत गलत कुछ हो रहा है, लेकिन उन्होंने ना एक लाइन बोला था कि हमारे देश में जानवर के लिए, पेड़ पौधे के लिए मिनिस्ट्री है, लेकिन आदमी के लिए कोई मिनिस्ट्री नहीं है। एंड आप वो वीडियो देख सकते हैं, अभी भी अवेलेबल है ही ऑफकोर्स। तो वो मुझे काफ़ी टची लगा था। Now I would like to point out कि इस साल एनसीआरबी के हिसाब से crime against women rose by 15.3% in 2021. So this shows that the crime against women are increasing, but at the same time we need to keep in mind that we need to be sensitive enough towards men also. ठीक है, मैंने अपने व्यू पॉइंट्स दे दिए हैं। I would like to know about your view points in the comment section. Video अगर पसंद आया तो kindly like it and subscribe the channel. Good bye, जय हिंद।